जय हिंद साथियों, MIND4 academy के YouTube channel पर मैं राम खरे आपका स्वागत करता हूं। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। साथियों मैं आपको बता दूं, हमारा जो सेशन है उसका नाम है the 15 minute show. साथियों रोजाना MIND4 academy के YouTube channel पर सुबह 6 बजे किसी एक विशेष टॉपिक को लेकर मैं आप लोगों के सामने आऊंगा। उस टॉपिक की खासियत यह होगी कि वह एग्जाम में आता है और सारे पॉइंट, सारे बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे जो आपके आगामी परीक्षाओं में आने की संभावना रहेगी। जो भी महत्वपूर्ण मुद्दे रहेंगे उनके बारे में भी हम इस 15 मिनट के शो में हम बात करेंगे, रोजाना सुबह 6 बजे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। साथियों आज हम पढ़ रहे हैं कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। सबसे पहले हम राष्ट्रीय उद्यान के बारे में जानेंगे कि सर राष्ट्रीय उद्यान क्या होते हैं, राष्ट्रीय उद्यान क्या होते हैं, इसके बारे में देखते हैं। तो साथियों राष्ट्रीय उद्यान सामान्यतः आरक्षित वनों क्षेत्रों में बनाए जाते हैं। इनमें मानवीय गतिविधियों पर लगभग रोक लगाई जाती है, अर्थात आप इन वनों में यानी आरक्षित वनों में आप जा नहीं सकते, यानी मानवीय गतिविधियां आना जाना सारे पर रोक लगी होती है। पशु चारागाह और कटाई संबंधी, चराई संबंधी इन सभी प्रतिक्रियाओं पर पूर्णतः रोक लगाई जाती है। अगर आप इन कानूनों को तोड़ते हैं या भंग करते हैं तो दंडात्मक कार्रवाई भी की जाएगी। ये राष्ट्रीय उद्यान का एक फंडा है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, राष्ट्रीय उद्यान का ये जो कॉन्सेप्ट है ये कहां से निकल कर आया। साथियों आप जानते हैं मानव सभ्यता बनाती भी है चीजों को और बिगाड़ती भी है, और मानव प्रजाति इतनी खतरनाक है कि यदि किसी चीज पर अगर पीछे पड़ जाए तो या तो उसे बना देगी या तो बिगाड़ देगी। साथियों औद्योगिकीकरण के नाम पर, विकास के नाम पर लगभग वनों को काटा जा रहा है और शिकार के माध्यम से मनोरंजन के क्षेत्र को बढ़ावा देने के चक्कर में लोग शिकार किया करते थे। लेकिन अगर हम इसी प्रकार शिकार करते जाएंगे, वनों को काटते जाएंगे तो हमारा पर्यावरण दूषित होगा और हम अपनी आने वाली पीढ़ी को क्या ये विरासत दे पाएंगे? नहीं। अर्थात वन और वन्यजीव संरक्षण के लिए सरकार को कुछ कठोर कदम उठाना था, तो सरकार ने कदम उठाया भी। साथियों सबसे पहले अगर मैं सरकार की बात करूं तो केंद्र सरकार के द्वारा 1972 में, ध्यान रखिएगा ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लाया गया। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कई बार एग्जाम में आया है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लाया गया जिसका उद्देश्य था वनों का विकास करना और वन्य जीवों की रक्षा करना। इसी को मद्देनजर रखते हुए, इसी अधिनियम को आधार बनाते हुए भारत में राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य की स्थापना की गई। अब बात करते हैं हम साथियों मध्य प्रदेश के महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्यान में से एक कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। साथियों कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है कहां पर, ये देख लेते हैं। साथियों अगर मैं कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान की बात करूं तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान की जो लोकेशन है वह मंडला और बालाघाट है। यह है आपका कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। अब प्रश्न बनता है कि सर कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान किस जिले के अंतर्गत है। सारी चीजें आप एक एक करके देखिएगा, ये सारे पॉइंट आपके एग्जाम में आ चुके हैं। तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जो है यह मंडला एवं बालाघाट क्षेत्र के अंतर्गत आता है, बालाघाट क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसका सर्वाधिक क्षेत्र जो है यह बालाघाट जिले के अंतर्गत आता है। अब हम बात करते हैं साथियों कि यह राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य बनने से पहले क्या था। तो साथियों अगर मैं कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान की बात करूं तो 1933 में यह एक अभय वन के रूप में था। यह एक अभय वन के रूप में था। अभय वन का मतलब होता है एक ऐसा जंगल जिसमें किसी भी प्रकार की कोई रोक टोक ना हो, व्यक्ति आराम से बिना रोके टोके आ जा सकता है, मानवीय गतिविधियों पर किसी प्रकार की रोक नहीं होती है साथियों। अर्थात इसमें प्रशासनिक शासनिक किसी प्रकार के नियम या अनुबंध नहीं होते हैं। इसके बाद मैं बात करूं 1952 में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को पहले क्या बनाया गया, अभ्यारण्य बनाया गया, अभ्यारण्य बनाया गया। उसके बाद 1955 में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की गई। तो यदि प्रश्न आ जाए कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान कब बना, तो 1955 को यह बना। अब बात करते हैं साथियों, आपने पता होगा आपको कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर संचालित है। बाघों की रक्षा करने के लिए केंद्र सरकार ने प्रोजेक्ट टाइगर योजना चलाई, जिसके माध्यम से मध्य प्रदेश में पहला जो प्रोजेक्ट टाइगर स्थापित किया वह कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में ही स्टार्ट किया गया। यानी मैं आपको बता दूं तो 1974 में यह मध्य प्रदेश का पहला प्रोजेक्ट टाइगर है, मध्य प्रदेश का पहला प्रोजेक्ट टाइगर है। अब साथियों अगर मैं इसके एरिया की बात करूं, इसके क्षेत्रफल की बात करूं कि सर कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल क्या है, तो अगर कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान की मैं क्षेत्रफल की बात करूं तो साथियों इसका क्षेत्रफल 940 वर्ग किलोमीटर है। अर्थात इस हिसाब से यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से यह मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा और पहला राष्ट्रीय उद्यान है। तो ठीक है, इसके बारे में कुछ फैक्ट को हम देखते हैं, क्या क्या पढ़ सकते हैं इसके बारे में। तो पहला पॉइंट तो यही कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान है, मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। Then उसके बाद हम बात करें कि पहला राष्ट्रीय उद्यान है और क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से यह सबसे बड़ा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से एमपी का सबसे बड़ा, एमपी का सबसे बड़ा, एमपी का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। अब बात करते हैं साथियों, यह मध्य प्रदेश का पहला प्रोजेक्ट टाइगर है। यह मध्य प्रदेश का पहला प्रोजेक्ट टाइगर है। क्लियर हुआ? हाँ, प्रोजेक्ट टाइगर है। अब आगे की चर्चा करते हैं कि साथियों अगर हम बात करें कि मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, करेक्ट, और यह मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा भी है। तो इसके पर्यटक स्थल की हम बात कर लेते हैं, इनमें कौन कौन सी बातें बहुत इंपॉर्टेंट है उन पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। साथियों सबसे पहले मैं बात करूं, अगर हम पर्यटक स्थल की हम बात करें तो सबसे पहले अगर अपन कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान घूमने जाते हैं तो हमें इस प्रकार की नदियां दिखाई देती हैं जो कि घाटियों से होकर बहती हैं। तो साथियों अगर मैं पर्यटक स्थल की बात करूं, अगर मैं पर्यटक स्थल की बात करूं कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में कौन कौन से प्रमुख पर्यटक स्थल हैं, तो सबसे पहले हमने यहां पर देखा कि हमें हालो एवं बंजर घाटी देखने को मिलती है। हालो एवं बंजर घाटी, हालो एवं बंजर घाटी देखने को मिलती है। अगर हम नदी की बात करें कि यहां से कौन कौन सी नदी प्रभावित होती है, तो साथियों यहां से आपको बंजर नदी एवं सुपर्ण या सुपर्णा एक ही बात है, सुपर्ण नदी प्रवाहित होते हुए दिखाई देगी। इसके अलावा एक पेड़ आप देख पा रहे होंगे, जिसका एक पेड़ जिसे आप देख पा रहे होंगे जिसे हम कहते हैं कुल्लू का पेड़। क्या कहते हैं? कुल्लू का पेड़। साथियों यह कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान का एक शोभनीय, एक आकर्षक का केंद्र है। कारण यह है कि साथियों यह जब इसके वृक्षों की पत्तियां गिर जाती हैं तो यह खाली पेड़ रहता है और ये पूरा का पूरा सिल्वर यानी व्हाइट कलर का हो जाता है और अंधेरी रात में यह सफेद के रूप में चमकता है, तो लोग इसे भूत का पेड़ भी कहते हैं। यानी साथियों यह इंडियन घोस्ट ट्री कहलाता है। इसे हम क्या कहते हैं? इंडियन घोस्ट, घोस्ट यानी भूत, घोस्ट ट्री है। तो यह प्रश्न भी पूछा गया कि इंडियन घोस्ट ट्री मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में है, तो यह कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में है। अब बात करते हैं साथियों बामनी दादर, ये बामनी दरार क्या है? तो साथियों कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान का, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान का सबसे ऊंचा सबसे ऊंचा स्थान क्या है? तो सबसे ऊंचा स्थान बामनी दरार, बामनी दरार है। इसे हम सनसेट पॉइंट भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इसे हम सनसेट पॉइंट भी कहते हैं, यानी इसे हम सूर्यास्त बिंदु भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सूर्यास्त बिंदु भी कहते हैं। इस जगह पर आप जाकर आप सबसे पहले सूर्योदय और बहुत बेहतरीन तरीके से सूर्यास्त भी देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं आगे कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान की जान हम कह सकते हैं, पहचान हम कह सकते हैं। तो यहां देखिएगा, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान की जो पहचान है वो है ब्रेडरी प्रजाति का बारहसिंगा। अब सर बारहसिंगा क्या है? बारहसिंगा एक जंगली पशु है साथियों। मैं आपको बता दूं, सामान्यतः इसमें 10 से लेकर 14 तक, 10 से लेकर 14 तक सींगें होती हैं, बशर्ते इसे हम बारहसिंगा के नाम से जानते हैं। बारहसिंगा के बारे में आपको बता दूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कईयों बार यहां से प्रश्न पूछे गए हैं। बारहसिंगा, अब बारहसिंगा आपको कहां देखने को मिलता है, ये पॉइंट भी एग्जाम में पूछा गया। तो बारहसिंगा आपको कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में मिलेगा। कहां मिलेगा? कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में मिलेगा। साथियों इसकी प्रसिद्धि के कारण इसे कान्हा का गहना भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इसे कान्हा का गहना भी कहते हैं। साथियों यह किस प्रजाति का है? यह ब्रेडरी प्रजाति का है। किस प्रजाति का है? यह ब्रेडरी प्रजाति का है। और यह पशु यानी ब्रेडरी प्रजाति का बारहसिंगा कहां मिलता है? तो ये कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में बहुतायत मात्रा में मिलता है। इसके अलावा यह ब्रेडरी प्रजाति का तो है, साथ में बारहसिंगा को मध्य प्रदेश का राजकीय पशु भी घोषित किया गया है। तो मध्य प्रदेश का राजकीय पशु कौन सा है? मध्य प्रदेश का राजकीय पशु कौन सा है? तो वो है बारहसिंगा। और वो कौन सी प्रजाति का है? तो वह ब्रेडरी प्रजाति का है। किस प्रजाति का है? ब्रेडरी प्रजाति का है। अब एक प्रश्न और पूछा गया कि बारहसिंगा का हमारा साइंटिफिक नाम क्या है, इसका हमारा वैज्ञानिक नाम क्या है, तो वो भी देख लेते हैं। अगर इसके वैज्ञानिक नाम की हम बात करें, इसके साइंटिफिक नेम की बात करें, वैज्ञानिक नाम की बात करें, तो इसका नाम है रूस वर्ष डुबाव शैली, डुबाव शैली। ये कईयों बार एग्जाम में आया है, आप भी गौर करिएगा। और इसे राजकीय पशु घोषित किया गया 1 नवंबर 1981 को। 1 नवंबर 1981 को मध्य प्रदेश अपनी रजत जयंती मना रहा था, उसी अवसर पर इसे मध्य प्रदेश का राजकीय पशु घोषित किया गया। इसके अलावा मैं मध्य प्रदेश के राजकीय पशु की बात करूं बारहसिंगा, तो बारहसिंगा यानी कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान भारत का पहला ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसने अपना शुभंकर जारी किया और शुभंकर का नाम है the Bhoor Singh the Barasingha, जिसका डिजाइन करता रोहन चक्रवर्ती है। तो यह आप देख पा रहे होंगे, मॉस्कॉट का मतलब आप लोगो समझ लो, जैसे ये MIND4 academy का ये लोगो है, इसे आप मैस्कॉट या शुभंकर कह सकते हैं। तो ये हमारे कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान का यह शुभंकर है। तो प्रश्न पूछा जा सकता है, यहां देखिएगा, मैं लिख ही देता हूं, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जिसने अपना शुभंकर जारी किया, जिसने अपना शुभंकर जारी किया, और शुभंकर का नाम है the Bhur Singh, the Bhur Singh, the Barasingha, the Barasingha, Barasingha. अब आप कहोगे सर इसका डिजाइन करता कौन है? तो इसका जो डिजाइन करता है, यानी ये जो कार्टून बनाया है, इसका डिजाइन करता जो है उनका नाम है रोहन चक्रवर्ती। क्या नाम है? रोहन चक्रवर्ती। और ये कब लागू किया गया? तो 2017 में। कब? 2017 में। अब बात करते हैं कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के आगे की ओर। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं। साथियों यदि मैं बात करूं कि पुरानी नई रिपोर्ट या नई रिपोर्ट के आधार पर पूरे भारत में सर्वाधिक बाघ मध्य प्रदेश में ही पाए जाते हैं, इसलिए मध्य प्रदेश को बाघों का राज्य या टाइगर राज्य भी कहते हैं। साथियों मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाघ कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं और उनमें से एक बाघ है जिसका नाम है मुन्ना। मुन्ना कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान का सबसे पुराना, सबसे खूंखार हमारा बाघ है, जिसे वन विहार राष्ट्रीय उद्यान में भेज दिया गया था। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं। तो ये देखिएगा, सर्वाधिक बाघ कहां मिलते हैं? पूरे भारत में सर्वाधिक बाघ, पूरे भारत में सर्वाधिक बाघ कहां मिलते हैं? तो ये मध्य प्रदेश में मिलते हैं। इसीलिए मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहते हैं। क्या कहते हैं? टाइगर स्टेट कहते हैं। अब बात करते हैं साथियों, इसका नाम क्या है? इसका नाम है मुन्ना टाइगर। क्या नाम है? मुन्ना टाइगर। अब मुन्ना टाइगर कहां मिलता है? तो मुन्ना टाइगर कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में मिलता है। यह सबसे पुराना, यह सबसे पुराना, यह सबसे पुराना, यह सबसे पुराना एवं खूंखार है, एवं खूंखार है। अब क्या है इसमें खासियत जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं साथियों, मैं आपको बता दूं, मुन्ना टाइगर के सर पर प्राकृतिक रूप से क्या लिखा हुआ है? कैट लिखा हुआ है, CAT। और ये कहां पर लिखा है? सिर पर लिखा हुआ है। आप चाहें तो देख भी सकते हैं CAT, ये देखिएगा CAT। और शरीर पर इसके शरीर पर PM लिखा हुआ है, इसी कारण यह सुर्खियों में छाया रहता है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाघ कहां पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाघ कहां पाए जाते हैं? तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं। ब्रेडरी प्रजाति का बारहसिंगा भी सर्वाधिक कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में मिलता है। इसके अलावा अब कुछ बातें और जो आपके लिए बहुत जरूरी है, जैसे अगर आप कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जाते हैं, यदि आप कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जाते हैं तो वहां पर आपको वन दिखाने का काम, यानी वनों में जो घुमाने का काम, मार्गदर्शन का काम कौन करता है? तो यहां देखिएगा, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में मार्गदर्शक का कार्य, मार्गदर्शक का कार्य यानी गाइड का कार्य कौन करता है? तो साथियों बैगा जनजाति की महिला, बैगा जनजाति की महिलाओं के द्वारा यह गाइड का काम किया जाता है। यह प्रश्न भी कईयों बार एग्जाम में आया है, आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में राजा रानी के पेड़ पाए जाते हैं, राजा रानी के पेड़ पाए जाते हैं, पेड़ यानी डूट, डूट पाए जाते हैं। अब डूट क्या है साथियों? ये साल वृक्ष के डूट हैं, ये साल वृक्ष के डूट हैं, जिसे हम राजा रानी के पेड़ भी कहते हैं। अब डूट क्या होता है तो साथियों यहां देखिएगा क्या है, आप जानते हैं ये जो है ये तना है, उसकी जड़ें हैं, और यहाँ के बाद क्या होता है बेटा, ये पेड़ पौधे लगना स्टार्ट हो जाते हैं। ये देखिएगा, ये आपका क्या है, ये जड़ है, उसके बाद ये क्या है आपका पेड़ है। तो होता क्या है साथियों, यहां अगर इसको अपन काट देते हैं तो ये क्या बचता है, केवल डूट बचता है। ये क्या बचता है, डूट बचता है। तो ये किस प्रजाति के हैं? ये साल वृक्ष कहलाते हैं। इन्हें वहां के लोकल लोग जो हैं वह राजा रानी के नाम से जानते हैं। क्या जानते हैं? राजा रानी के नाम से जानते हैं। ये सारी चीजें भी आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में पार्क इंटरप्रिटेशन यानी विश्व बैंक की सहायता से यह प्रश्न आता है, ध्यान रखिएगा, विश्व बैंक की सहायता से, विश्व बैंक की सहायता से बहुत इंपॉर्टेंट है, विश्व बैंक की सहायता से, विश्व बैंक की सहायता से यहां पर park interpretation, park interpretation, park interpretation योजना चलाई जा रही है, पार्क इंटरप्रिटेशन योजना चलाई जा रही है। काय के लिए? शेरों की जनसंख्या में वृद्धि, शेरों की जनसंख्या, शेरों की जनसंख्या में वृद्धि करने के लिए, जनसंख्या में वृद्धि करने के लिए यह हमारी योजना चलाई गई। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, यहां पर एक जंगल गलियारा परियोजना, जंगल गलियारा परियोजना भी चल रही है, जिसका उद्देश्य है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से मिलाना। किससे? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से मिलाना, यानी उसके मध्य कनेक्टिविटी बनाना, उसे ही हम जंगल गलियारा योजना के तहत कहते हैं। इसके अलावा और क्या हम बता सकते हैं, तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को 1999 में, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को 1999 में सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ पर्यटन पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया। यह प्रश्न भी आता है। इसके अलावा मध्य प्रदेश का जो पहला प्रोजेक्ट टाइगर है वह कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में 1974 में चलाया गया था। क्लियर है? ये सारे चीजें जो हैं वह आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, तो ध्यान रखिएगा। आज हमने देखा कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। इसी प्रकार के महत्वपूर्ण विषयों पर वीडियो प्राप्त करने के लिए आप mind4 academy के चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हम डेली रात्रि 8 बजे, सॉरी, हम डेली सुबह 6 बजे यह वीडियो आपको अपडेट करेंगे विशेष मुद्दे को लेकर mind4 academy के YouTube channel पर। साथियों, मैंने जो पढ़ाया इसकी PDF आपको mind4 academy के टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप मुझे फॉलो करना चाहें तो राम डैश खरे के MPG के नाम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैं पुनः बता दूं, हम स्टार्ट कर रहे हैं the 15 minute show, परीक्षा के लिए रामबाण, जिसका माध्यम है कि किसी भी विशेष टॉपिक को लेकर उसके बारे में विशेष जानकारी देना। और यह वीडियो आपको प्रातः सुबह डेली 6 बजे mind4 academy के YouTube channel पर मिल जाएगा। इसी के साथ आज का यह सेशन समाप्त है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।